Rajasthan सरकार को आईसीएमआर से प्लाज्मा थेरेपी से इलाज करने की अनुमति मिल गई है। एसएमएस अस्पताल में सोमवार से इस थेरेपी से कोरोना मरीजों का इलाज भी शुरू हो गया है। एसएमएस अस्पताल के अधीक्षक डॉक्टर डीएस मीणा ने बताया कि अस्पताल में प्लाज्मा थेरेपी से कोरोना के गंभीर मरीजों का इलाज शुरू कर दिया गया है। दरअसल प्लाज्मा थेरेपी में एक तरीके से एंटीबॉडी का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इसे प्लाज्मा थेरेपी के अलावा एंटीबॉडी थेरेपी भी कहा जाता है। किसी खास वायरस या बैक्टीरिया के खिलाफ शरीर में एंटीबॉडी तभी बनता है जब इंसान उससे पीड़ित होता है। जब कोरोना मरीज ठीक होता है तो उससे शरीर में कोविड के खिलाफ एंटीबॉडी बनती है। इसी एंटीबॉडी के बूते पर मरीज ठीक होता है। आपको बता दें कि Rajasthan के एसएमएस अस्पताल में सबसे पहले इस थेरेपी से इलाज किया जा रहा है। हालाँकि देश के कई राज्यों में पहले भी ये इलाज शुरू हो चुका है।